देहरा विधान सभावा हरिपूर थाना के अंतरगत सलाडी गाउं के पास खमान में तेज रफतार ट्रक ने भरमौर निवासी रामदास की 32 भेडों को कुचल कर मार दिया रामदास वो उसके साथी भेडों को लेकर जा रहे थे तभी लंज की तरफ से आ रहे ट्रक ने उनकी भेडों को बुरी तरह से कुचल दिया जिसकी बजह से 32 भेडों की मौके पर मौत हो गई वह 20 भेडे घायल है हादसे के स्थान पर बेजवान जानवरों के खुंसे लत्पत भेडों की लाशे पड़ी वी थी सड़क पूरी तरह से खुंसे लत्पत हो गई है हादसे के बाद हरिपूर थाना की टीम ने भी मौके पर पनहुच कर कानूनी कार्यवाही शुरू कर दी है वहीं लंच पशू अस्पताल लंच की टीम भी घटना स्थल पर पनहुच गई थी जिन्होंने घायल भेडों को प्राथमिक उप्चार दिया बहीं थाना प्रभारी हरितुर सुशील कुमार में मामले की पुष्टी करते हुए कहा की सुचना मिलते ही पुलिस मौके पर भेज दी थी वह मामले की जांच की जा रही है आरियार टाइम्स डेस्क रिपोर्ट जिला चमबा में दो दिन से लगातार हो रही भारी बारिश तेज हवाव की वजह कई जगह फसल तो कही मकानों को काफी नुकसान पहुचा है आज प्राम पंचायत जुलाडा के मुलका निवासी सुरेश कुमार पुत्र निधिया राम के घर की छट धह गई जिसकी वजह से घर वसंपती को भारी नुकसान पहुचा है इसी के साथ चुलाडा निवासी निहलू राम पुत्र देसराज के छट भी धह गई उक्त छट रहायशी मकान पर गिरने के कारण मकान को भी खशती पहुची है पीडित परिवार ने विभाग से उचित मुआवजा प्रदान करने की गुहार लगाई है प्रधान चुनिलाल वो उप्रधान कपल शर्मा ने बताया कि वो लोग मौके पर गया और उप्त लोगों के घरों को नुकसान पहुचा है प्रशासन को इसकी रिपोर्ट भेज उचित मुआवजा देने की मान की है